दोस्तो आप लोग कैसे हैं मुझे उमीद है कि आप लोग अच्छे होंगे आप सभी का स्वागत करता हूँ एक नए एपिसोड में शारूखान ने जिस तरह से बॉइकोट गैंग का सफाया कर दिया दोज़र तेईस में बॉक्स ओपीस को जला के राग कर दिया दोस्तो जो कह रहे थे कि बॉलीवूट की वापसी नहीं हो सकती है बॉलीवूट खतम हो चुका है पेंडमी के बाद लोग ठेटर नहीं जा रहे थे और शारूखान की एक फिल्म आती है पठान और ओर्डियन्स भागते होए ठेटर पहुँचती है ठेटर का जो गेट होता है ना उसस तोड़ते होए पहुचती है ऐसे नजारे हमें देखने को मिले थे पठान के वक्त पे कि पब्लिक ऐसे ट्रक में भरभर के पहुच रहे थी सिनेमा घर सिधात आनन पागल हो गये थे वायरेफ पागल हो गया था वायरेफ को इतना नुकसान हुआ था दोस्तो वो सब पीसे बिजनेस की जवान आई तो लोगों ने कहा कि भाई ये शारुखान जिसे हम रोमैंटिक स्टार समझते थे ये तो मास का बाप है अगर ये मास फिल्में करें तो ये इसके सामने कोई टिकी नी पाएगा और बिल्कुल सही लोगों ने सोचा और लोगों ने सही कहा कि अगर शारुखान इस तरह की फिल्म पठान और जवान जैसी फिल्म अगर 2012 में 2013 में करनी शुरू की होती तो बहुत सारे जो एक्टर हैं थे उस टाइम पे बॉलिवुड के जो एक्शन फिल्में करते थे रिमेक फिल्में करते थे भाई क्या वो रहते हैं बहुत बड़ा सव लार्जेन देन लाइफ वाला रोल शारुखान को दे सके शारुखान को मतलब पाउरफुल किरदार दे सके साउथ में हैं दोस्तों और इसे लिए शारुखान साउथ के तरब जा चुके हैं शारुखान को लगता है कि हजार करोड ये छुटकियों का खेल है शारुखान के अगर बड़ा मारधर वाली फिल्म मना दें, ऐसी फिल्म मना दें, जो देसी हार्टलेंड की ओडियंस को टच कर जाए, थोड़ा सा इमोशनल हो फिल्म है, अच्छे गाने हो, बड़े बड़े सीक्वेंस हो, हजार करोड दोस्तों ऐसे चुटकी बजाते शारूख खन कर दें चीज कर रहे हैं, शारूख खन की फिल्म में 200 नहीं कर रही है, 300 नहीं कर रही है, यह 1000 करोड के बारे हैं बात कर रहे हैं, भाई जवाब मिला ना आपको पठान से जवान से आपने देखा, जो शारूख खन के हेटर से मैं उनके लिए कह रहा हूं, और जो चाहने वाले हैं वो समझ रहे हैं कि शारूख खन बस एक रोमेंटिक स्टार नहीं है, यह कभी भी रोमेंटिक स्टार थे ही नहीं, आप सोचें कि 90's के दोर में बड़े बड़े अक्टर एक्शन फिल्म में बनाते थे, सुनिल सिटी, अजे देगन, सलमांग खान, सनी देवा, लक्षे कुम अब शारूख खन रोमेंटिक फिल्म करकि उतना फूल था, वो में बनाते थे हैं, आपनी, सोचा था कि जो एक्टर रोमेंटिक फिल्म बनाके ऑर्डियन्स में खीच करने लगे तो फिर क्या होगा, मैंने बहुत पहले आपको कही थी पठांग के आने से पहले कही थी यह और रिजल्ट आप सभी के सामने हैं कि जब जब एक्शन फिल्म शारुक खान करेंगे तो क्या होगा तो बॉलिवूड के कोई डिरेक्टर ऐसे नहीं जो शारुक खान को उस तरह से दिखा सकें इसलिए शारुक खान साउत में जा चुके हैं और अटली ने जब से हजार के फिल्म दी है दोस्तो साउत के इतने डिरेक्टर हैं वो अटली से मिल रहे हैं कुछ लोग कह रहे हैं हमारी कहानी पहुचवा दो जब फिल्म बन रही थी जब बन रही थी तो अटली के साथ लोकेस कनगराज पहुचे थे विजे सतुपति ने उनकी मुलाकात कराई थी और अभी खबर दोस्तों ऐसा आ रहा है कि शारुखान अभी वापस आएंगे तो फिर एक मीटिंग रखी जाएगी लोकेस कनगराज और शारुखान के बीच अपनी कहानी वो सुनाने वाले हैं और कहां ये जा रहा है दोस्तों कि लोकेस कनगराज एक रजनी कान्त के साथ फ क्योंकि रजनी कान्त वाली जो फिल्म लोकेस कनगराज बना रहा है ये भी फिल्म शारुखान को ओफर की थी लेकिन दो हिरो वाली फिल्म है तो सेकेंड लीड के लिए ओफर किया था शारुखान ने मना कर दिया था कहा था बाई कोई सोलो कहानी वाली फिल्म हो मेरे पुछ भी कंफॉर्म नहीं है अभी शारू खान स्क्रिप्ट में सुधार करवाएंगे क्या करवाएंगे दोस्तों या फिर फाइनल डन हो चुका है इसको लेके 8-10 दिन में मुझे लगता है कि फाइनल कंफॉर्म होई जाएगा शारू खान की सुजाय घोस के साथ एक फिल् परफॉर्मेंस था जो उन्हों नेटफिक्स पर फिल्म की थी उस परफॉर्मेंस से शारू खान हैपी नहीं है और चाहते हैं कि सुहाना खान थोड़ा सा और काम करें और वक्त लिया जाए शारू खान को अभी ऐसा लगने लगाएं कि ये स्क्रिप्ट हो सकता है सुहाना के लिए सही नहीं है सुहाना खान को कोई दूसरी कहानी पर फिल्म बनवा सकते हैं ये सब चीजे चल रही है दोस्तों ये सब प्रटक्सन हाूस में चल रहा है अंदर की खबरे हैं कि शारू खान चाहते हैं कि सुहाना खान को थ्रौ टाइम दिया जाए और इस फिल्म को ब परवरी एंड में स्टार्ट हो जाएगी, इसके लुक्स बहुत जबरदस्त होने वाले हैं, इस फिल्म चाहरू खांर को यह भी मास फिल्म हो रहे हैं, तो क्या इस तरह के फिल्म हम कुर सकते हैं? अब लुकेस कनगराज की बारी दोस्तों आती है अगर ये फिल्म होल्ड पे चली जाती है तो रजनी कांत वाली फिल्म भी बंद होने जा रही है ये भी फिल्म दोस्तों होल्ड पे रखने जा रहे हैं लुकेस कनगराज तो हो सकता है कि लुकेस का नजराज शारुक खान को लेके बहुत जल्दिक फिल्म शुरू कर दे दोश्तो, विलेन कौन होगा फिल्म का नाम क्या होगा भी वर्किंग टाइटल है पैंथर आप सभी को पता है अक्ट्रिस कौन होगी मुझे बता है कि म्यूजिक तो अनिरूद का ही होगा क्योंकि अनिरूद से बहुत ज़्यादा प्यार हो गया है शारुक खान को तो साउट की डिरेक्टर अगर काम करेंगे तो अनिरूद का ही म्यूजिक होगा मुझे ऐसा लगता है बहुत बड़े स्केल पे फिल्म मनेगी बॉलिवूड के कुछ और डिरेक्टर है जो अपने स्क्रिप्ट संबिट किया है रेट चिलीज में इसको लेके बहुत सरी जंगारी आ रही है दोस्तों लेकिन मैं नाम नहीं ले रहा हूँ उन डिरेक्टरों का क्योंकि अभी कुछ भी कमफर्म नहीं है अगर आप चाहेंगे तो मैं एक वीडियो बना दूँगा अलग से तो फिलहाल शारुक खान अब भाई बड़ा सोच रहे है कि दो हजार करोड तीन हजार करोड मारा जाए भाई यह हजार करोड शारु कारोड के लिए बहुत छोटा नंबर लग रहा है हजार करोड अब भी लगनी भी चाहीए एक साल में सर्फ विदेसी कमाई हजार करोड की है शारु कारोड की तीन फिलमों की तो ये रिकॉर्ड मुझे लगता है नहीं है कि टूटेगा अगर कोई एक्टर सिंगल लैंग्विज में हजार करोड मार दे भाई तो कौन डरेक्टर शारुक खान के साथ काम करना नहीं चाहेगा क्या आपको लगता है कि इस इस राजा मॉली काम करना नहीं चाहेंगे संकर चाहेग याटली है और ओस वाराइ में तो आपको पता ही है अभी जो अटली है वह भी एक फिल्म लिख धान तो देखते हैं भाई बहुत जबर्दस फिल्म हैं आने वाली है शारूख खान की लाइनड़ दोस्तों बहुत तगडा है और मुझे लगता है कि बहुत जल्ड आप लोग 24 के इंड में या 25 के स्टाट में दो हजार करोड़ वाली फिल्म शारुक खान का आप लोग देखने वाले हैं दो हजार करोड़ी फिल्म तो कितना एक्साइटेड है आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं और कितना हैपी हुए हैं आप लोग कि शारुक खान अब बड़ा सोच रहे हैं ड्रामा फिल्में नहीं करेंगे, रोमेंटिक कॉमेडी फिल्में नहीं करेंगे, बड़ी फिल्में करेंगे, संजलीला भंसारी को भी उन्होंने शारुक खान ने एडवाइस दे दिये, कि कोई बड़ा फिल्म लेकिया हो भाई, हम हजाग करो दोनों मिलके मार सकते, अगर ब टेक कियर